हेलो दोस्तों, मैं हूं Rishabh Chatterjee. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेस्ट 32 टीवी इंच आपको कौन सा खरीदना चाहिए अंडर 15,000 रेंज Amazon पर। तो दोस्तों पूरा वीडियो देखिए, इंफॉर्मेटिव लगे तो लाइक जरूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। और सभी जो भी टीवीज मैं दिखाऊंगा इस वीडियो पे सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली पहला चॉइस जो मेरा होगा Amazon पर, अगर आप थर्टी टू टीवी इंच खरीदने का सोच रहे हैं तो है, वो है सैमसंग का। बट उससे पहले आपको थोड़ा सा मतलब डील्स दिखा दे रहा हूँ जो टीवीज पे चल रहा है। लास्ट फ्यू डेज ही बाकी है, तो चेकआउट कर लीजिए अगर आप सोच रहे थे खरीदना। तो कार्ड पे भी चल रहा है, plus additional warranty up to three years भी चल रहा है, आप देख सकते हैं LG, Sony and Samsung पे। वेरी गुड ऑफर्स, तो देख लीजिए एक बार। पहला वाला लिंक ये रहेगा। उसके बाद हम चलते हैं हमारा जो टीवी बाइंग गाइड है। तो पहला चॉइस होगा सैमसंग का Wondertainment, ये वाला है without the voice remote. So ये मिडिल वाला वेरिएंट है, 14,489 पे अवेलेबल है अभी। प्राइसिंग वेरी हो सकता है, तो लिंक जब आप क्लिक करेंगे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। So currently this is the best model जो 32 टीवी इंच में आप खरीद सकते हैं, smart LED TV. This is based on Tizen OS, Android TV नहीं मिलेगा, बट ओवरऑल ब्रांड भी अच्छा है एंड ओवरऑल टीवी ट्रस्टेड ब्रांड से है। So this will be my first option. Samsung में अगर आपको वॉइस रिमोट चाहिए ना दोस्तों, तो फिर एक और मॉडल है जो है 15,000 1000 एक्स्ट्रा हो जाता है, तो इसके साथ आप वॉइस सर्च वो सब कर सकेंगे। तो अगर वो आपको इम्पोर्टेंट है तो थोड़ा सा हमारे बजट से ज्यादा हो जाएगा, 15,000 से 500 रुपीज एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। बट अगर कार्ड है तो फिर अंडर that आ जाएगा। एंड ऑल्सो एक्सटेंडेड वारंटी मिल रहा है 99 रुपीज में। इसमें देख लेते हैं एक बार क्या, इसमें भी एक्सटेंडेड वारंटी मिलता है 99 रुपीज में। उसके बाद अगर आपको थर्ड पार्टी ऐप्स इंस्टॉल करना है दोस्तों, तो फिर आप Onida का जो फायर टीवी ओएस टीवी है वो आप चेकआउट कर सकते हैं, क्योंकि एक तो फायर टीवी ओएस बहुत स्मूथ रहता है, प्लस थर्ड पार्टी ऐप्स आप इजीली डाउनलोड भी कर पाएंगे। एंड एक्चुअली यह है 2019 मॉडल दोस्तों, but this is an IPS LED model, तो आईपीएस डिस्प्ले मिलता है, तो व्यूइंग एंगल्स अच्छा रहेगा। प्लस बहुत दिन मैं देख रहा था ये टीवी तो आउट ऑफ स्टॉक ही था, स्टॉक में ही नहीं था, तो अभी स्टॉक पे है तो आप चेकआउट कर सकते हैं। 32 टीवी, 32 इंचेस टीवी तो 13,499 में आपको मिल जाएगा। अगेन कार्ड ऑफर तो है, प्लस इको डॉट अगर आप खरीदना चाहते हैं तो 1499 पे आपको मिल जाएगा। Good offer.
Onida का जो लेटेस्ट टीवी है ना दोस्तों 2020, ये भी आपको मेंशन कर देता हूं मैं। This is the latest 2020 model, but इसमें कहीं भी मेंशन नहीं है आईपीएस मॉडल, मतलब स्क्रीन है कि नहीं, इसलिए मैं ज्यादा रिकमेंड करता हूँ 2019 में ही जाए, क्योंकि वो test tried and tested model है। फीचर्स भी मैं देखा इसमें कुछ भी ऐसा, मतलब जो भी इसमें पुराने वाले में फीचर्स था ऑलमोस्ट सेम ही फीचर्स दिखा रहा है, ऐसे कुछ भी ज्यादा कुछ अलग नहीं हुआ है, थोड़ा सा रिमोट चेंज हो गया है, but yeah you can check out this also. But IPS का गारंटीड वो 2019 में है, 2020 में कहीं भी मेंशन नहीं है आईपीएस है कि नहीं। फिर अगर आप LG खरीदना चाहते हैं, LG के लॉयल फैन है, लॉयल यूजर है, LG पे ट्रस्ट करते हैं, तो LG का एक मॉडल है जो 2020, ये आपको 14,490 में मिल जाएगा। इसका एक जो कमी मुझे सबसे बड़ा लगा हुआ है, साउंड का जो आउटपुट है वो खाली 10 वाट्स का है। जो सैमसंग है वो टाइजन ओएस पे चलता है, ये वेब ओएस पे चलता है, तो that is not much of a deal. दोनों का डिफरेंट डिफरेंट सिस्टम है, बट दोनों ट्राइड एंड टेस्टेड है टीवी पर। बट मेन थिंग क्या है कि वो थोड़ा सा साउंड में कम हो जाता है compare to the competition. Otherwise ये भी अच्छा मॉडल है दोस्तों अगर आप LG खरीदना चाहते हैं। एक्चुअली LG में 2019 का एक मॉडल है जो आईपीएस स्क्रीन के साथ आता है। इधर आप देखिए जो 2019 मॉडल इधर है, आप जब ये वाला लिंक क्लिक करेंगे तो वो ऑप्शन में मिलेगा। बट अनफॉर्चुनेटली जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, नॉर्मली आईपीएस का प्राइस अराउंड ये रेंज में ही रहता है, 15,000 या थोड़ा सा ज्यादा रहता है। बट अभी लगता है वो मॉडल का स्टॉक खत्म हो गया है या ज्यादा डिमांड में सडनली आ गया है, तो अराउंड अभी मुझे 17,990 दिखा रहा है, विच इज टू मच। वो प्राइस में हम खरीद नहीं सकते, that is too much out of our budget. But अगर बाई चांस ये आपको अराउंड 15,000 16,000 के बीच में मिल गया तो चेकआउट कर सकते हो, क्योंकि वो आईपीएस के साथ आता है, ये आईपीएस के साथ नहीं आता है, but still a good model. फिर नेक्स्ट हम चलते हैं, अगर आपको एंड्रॉयड टीवी ही खरीदना है, आप फिक्स्ड है भाई एंड्रॉयड टीवी लेना चाहिए, तो फिर मी टीवी है जो tried and tested Mi TV 4A Pro. Again Android TV something, मतलब क्योंकि एकदम लास्ट ईयर का मॉडल है एंड मतलब जो बेसिक रिक्वायरमेंट है एंड्रॉयड टीवी का बस उतना ही है, तो उतना स्मूथ एक्सपीरियंस नहीं हो सकता है। हाँ चलेगा ठीक से, बट कभी कभी लैग्स आपको लग सकता है क्योंकि एकदम मिनिमम रिक्वायरमेंट के साथ आता है ये। 13,499 पे मिल जाएगा अगर आप एंड्रॉयड पे फिक्स्ड है। So you can buy this one, it's a good TV. मैं नहीं बोलूंगा कि कुछ भी प्रॉब्लम है, गुड टीवी है। बट ये है कि एंड्रॉयड टीवी में जो एकदम मिनिमम है रिक्वायरमेंट्स है वही मिलेगा। अभी नया नया मॉडल में थोड़ा बढ़ गया है तो ठीक है, ये चल जाएगा एटलीस्ट, मतलब गुड मॉडल, गुड टीवी अगर आपको एंड्रॉयड पे फिक्स्ड है।
फिर दोस्तों अगर आप जैसे सैमसंग या LG खरीद रहे हैं एंड आपको थर्ड पार्टी ऐप्स का सपोर्ट चाहिए तो फिर आपको और थोड़ा एक्सटेंड करना पड़ेगा आपका budget to get that third party support. Samsung में एक्चुअली दोस्तों एक नॉन स्मार्ट टीवी भी आता है, that I would have recommended कि आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं, बट करेंटली उसका प्राइस अराउंड जो स्मार्ट टीवी है उस, उस प्राइस अराउंड में ही चल रहा है, तो then it does not make sense, इसलिए मैं वो डाला नहीं हूँ क्योंकि सेम प्राइस में कौन खरीदेगा, स्मार्ट ही खरीद लेते। तो अगर थर्ड पार्टी आपका सपोर्ट चाहिए तो फिर आप फायर टीवी देख सकते हैं दोस्तों। This will make your TV, मतलब थर्ड पार्टी आपका सपोर्ट दे देगा। दिखा देता हूं मैं, मेरे पास भी है फायर टीवी स्टिक, तो ये आप चेकआउट कर सकते हैं अगर आप LG सोनी, मतलब ये LG या सैमसंग खरीद रहे हैं तो ये भी चेकआउट कर सकते हैं, तो it will make your TV third party app support मिल जाएगा। ये नहीं तो और भी कुछ मॉडल्स है फायर टीवी स्टिक का, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यही मेरा टॉप पिक्स था दोस्तों। अगर आप 32 टीवी इंच ढूंढ रहे हैं Amazon पर, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, आप डायरेक्टली क्लिक करके चेकआउट कर सकते हैं। खरीदेंगे क्लिक करके तो हमको भी थोड़ा सा सपोर्ट मिलेगा। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक जरूर कर देना दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। Also थोड़ा और भी दो तीन मॉडल्स था जो मैं रेकमेंड करता, बट क्योंकि फेस्टिव सीजन चल रहा है, बहुत सारे मॉडल्स आउट ऑफ स्टॉक हो गए हैं, तो जो भी मॉडल्स अभी स्टॉक पे था ही मैंने इंक्लूड किया है। आप मुझे बताइए अगर आपका कोई और रिकमेंडेशन है या कोई भी क्वेश्चन है related to 32 TV inch, 32 inch TV ना, 32 TV inch, 32 inch TV, comment section में बताइए। आज के लिए इतना था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.